यह बता यह पैट का फुल्फॉम क्या होता है कि पैट का full-form क्या होता है अफाय कीमरी फिल्डी मरी ऐँ बोलिये इजी विल्टी टेस्ट बोले इस बिल्टी टेस्ट नमस्कार आप सभी का जनता का राज में बहुत को स्वागत है इस वक्त हम उत्तर प्रदेश के अमीरपूर जिले के राट में हैं और यहां पर लक्ष परवार द्वारा स्वामी ब्रह्मा अनंत प्रिद्वा पर मौजूद है जिन्हों ने पैट का यहां पर एक्जाम दिया है अब यह आप देखेंगे लाइन कितनी कमाल की लगी है लेकिन मुझे ऐसा लगते है बहुत जल्दी यह पीछे जाने वाली है तो सबसे पहले यहां चात्राओं से सुरुआत करते हैं कौन सा एक्जाम दि प्राइमरी टेस्ट अच्छे बोलिये इजी विल्डी टेस्ट बोलते है इलीजिविल्टी टेस्ट बोलते है चली लड़किया पास होगे तालियों मजाई एक बार इनके लिए अब यहां पर आते हम लोग यह बताईए पैट का फूल फूर्म क्या होता है पैट का फूल फूर्म क्या होता है प्राइमरी प्राइमरी क्या होता है गलत क्या होता है गलत क्या होता है तालियों के लिए इनने सही बताया है तालियों बजाईए क्या होता है प्री इलिजिविल्टी टेस्ट प्री इलिमनरी बोली एक बार प्री इलिमनरी इलिजिविल टेस्ट चलिए बहुत बढ़िया और फिर से हम छात्राओं के पास जाएंगे कैसा बना है सब को एक पेपर अच्छा बना है तो कुछ सवाल इस पेपर में से हैं जो हम आप से पूचेंगे स्वामी ब्रह्मन जी के नाम क्या था तालिया बजाईए इनके लिए लड़का कभू अधा यहां बर राट के छात्रा चात्राइं काफी जागरों के तालिया बजा लीजे एक पार ताकि जोस आ जायाए आपे तालिया बजा ले पीछे हाग लोग यहां प्राइब नियुक्ता कि आप फिल फॉर्म क्या होता है यहां प्रियुम्नरी दौबारा प्री लिम्नरी इस दालिया उनके लिए सभी बता है दो बहुत सारे छात्र छात्रा यहां पर है जिन्हों ने लक्ष परबार तौरा आयोजित इस परिक्ष्या को दिया है और अब परिक्ष्या संबंध हो गई है उपस्तिती बहुत अची रही है तो हम चाहिएंगे बहुत करके शबी को निकालते जाइएगा बहुत सारे चाध्या चात्या यहाँ पर रही है और भीड़बार बहुत जाद आती, बहुत कम लोगों से यहां पर सवाल जवाब हो पाए हैं, बाद में हम मिलते हैं सभी लक्ष के जो स्वम सेवक हैं, उनसे आपकी बात कराते हैं और पूछते हैं वो देश क्या है इन पेपरों को कराने का, और यहां पर राट में लक्ष कि अपलोड की है किस तरीके से कुल्दीब जी आए, और वक्त से पहले यहां पर आए, और जब बहुत सारे लक्ष स्वम सेवक इनके पास दोड़े, कि इनको ले जाके हम रूम में बिठाय आए, तो इन्होंने मना किया, लेकिन बाद में बहुत रिक्वेस्ट करने के में सफाल होने के लिए, तो कुल्दीब जी बहुत बहुत स्वागत है आपका जंता कर आज में, और सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है, जो आप यहां लक्ष की परिक्षा में आए, जो स्वामी ब्रह्मानन प्रिद्वा कोज परिक्षा है, आपने टेस्ट दिया, तो कुल्दीब जी अपने सपनों को पाएंगे और दुनिया को यह दिखाएंगे कि अगर हमारे पास होसले हैं, जुनून है, तो हम कुछ भी हासिल कर रखते हैं, हम चाहेंगे फिर से आप लोग तालिया बजाकर हमारे कुल्दीब सिंग जी का स्वागत करें, कुल्दीब जी कोचिंग भी बढ़ाते हैं, इसका भी जिकर करिएगा, और राठ वासियों से अपील भी है, कुल्दीब जी घर कहा है, कोई ऐसी जगे जहां पर आप कोचिंग बढ़ा सकते हैं, कोई बच्चे एक शोग हैं, आप से पढ़ने के अतरौलिया, तो डिस्क्रिप्सर में कुल कुल्दी मीडियम बारत तक के बच्चे आ सकते हैं, और इंग्लिस मीडियम के दस तक के बच्चे आप सब्सक्रिप्सर में क्या आप बात है, तो ये लीजिए हमारे लक्ष के सविम सेवक है, उनकी बच्ची है, हमारी बहने उसको पढ़ाते हैं, पूर्वी को जाके कितने बच्चे पढ़ाना चाहते हैं, अपने बच्चों को एंग्लिस मीडियम में आपके बच्चे पढ़ते हैं, तो आप इनसे संपर कर सकते हैं, और घर बे जाके आपके बच्चे पढ़ने के एक चोख है, तो भी कुल्दीप सिंग जी से संपर कर सकते हैं, बहुत स्वागत करें हमारे साथ चात्राइब नाम बता किया नाम है अपका गीतानजली कैसा रहा है एक्जाम अच्छा रहा है तो कुछ सवाव आपसे भी पूछेंगे जवाब देखते हैं दे पाती है नहीं दे और दूसरा असिक्षा है असिक्षा गोदिया है और हमारे साथे जनों ने पैड का कुछ भी कहना चाहती हूं घापटाइए हहाँ सभी लोग को मेरे नमस्कित और यह परिक्षा अपलच्छ परवार के सभी लोगों ने हाल कि उनके लिए मेरा धन्यवाद और यही शपना था स्वामी ब्रह्मान जी का कि यह कॉलिज आंगे जाए और इस यह उनिवेस्टी के रूप में भी आंगे क्या वादतालिया हो इनके लिए और हम सब प्रयास रद है और जन पृतनीदियों से भी उम्मीद है कि आप सब प्रयास करते रहेंगे और स्वामी जी के महाविद्याले को बिस सुविद्याले बनाएंगे और भी कुछ कहने वालया नहीं कहने साथ हैं नहीं कि नहीं सबीना प्रयास समभो नहीं है तो को नहीं है हमारे साथ मेहला सकती भी है जो हर वक्त मौदू रहती है और लक्स के हर अब कैसा रहा और आने वाले समय में जैसा स्वामी जी का चिंदन और दर्शन की स्वामी जी चायते थी कि सिच्छा की जूती जले और उसके माध्यम से चेत्र के जो गरीब और पिछड़े बच्चे हैं जो बिलकुल सिच्छा से वंचे थें उन तक हम सिच्छा कैसे पहुंचा है यह काम लच्छ संगठन कर रहा है और जो गाव ग्रामीन चेत्र के बच्चे हैं उनको एकजाम कराने के लिए सभी को फ़र्म एपलाई किया गया समय दिया गया था जिसमें से लगभा के 500 बच्चे हैं प्रिजेंट लाए 96 पर्सेंट बच्चे आँ पस्तित रहे सभी ने पेपर दिया और अच्छी गैधरिंग रही है और आने वाली समय में हम उनकी शुब कामनाएं देते हैं बच्च्चों को जो आर 15-16 में दो पालिय सब्सक्राइब करें तो इसलिए उनको लोटा दिया गया जिससे वह आगे रहन रखे यह तो हमारा एक प्रेक्टिस टेस्ट है अगर वह रियल्टी में टेस्ट देने जाते हैं तो इस तरीके से तो होता नहीं है कि फार्म ना जमा करें और है उसी देन आ जाएं कि हमें एक्जाम देने को मिल जा ए 그런데 इस बार किसी को एक्जाम नहीं देने दिया जिए जिन्हों तो अगली बार से जो चात्रा है वो ध्यान रखें समय का ध्यान रखें और भी चीजे और मैं आज उपस्तेत अपने सभी गर्मान अतितियों का बहुत-बहुत धन्वान करना चाहता हूं प्राचार जी प्रमान डिक्दी कालेज से एस लपाल जी एबं हमारे प्रधान अचार जी बीएन्वी एंटर कोलेज से जो हमारे बीच और हमारे राष्टी अध्यक जीरीधरम पाल सिंग्यों जी और हमारे सभी लक्षपरवार के सदस्रों को में बहुत-बहुत धन्वाद बढ़ाई दिना चाहता हूं कि सफलता पूरबा जो एक्जाम हुआ सभी बच्चों को भी सफकाइना दे जाता हूं जिन्होंने बहुत ही सांती पूरबाग अपना एक्जाम दिया और आपको भी रागवें जी बहुत बहुत धन्वार तो आप यह चेहरे देखेंगे अक्सर लोग आए बढ़ी है बच्चों को जादा है कि बच्ची बच्ची यह हरवार अपने एक्जाम मैं अच्छी संख्यज़ंके ए बच्चों के जिसमें बशी बढ़ चड़ कर भाग लिया है वह बहुत ही इक सरायनी कदम है लक्च परिवार Hoe की तरब से और इस से बच्चों को जो आगई इसमें बहुत ही सहुलियत होगी जैसे टाइमिग के अंदर हमेंन कैसे वार्क करना है तो बहुत सफल आज कहा रहा है तो बहुत सफल आज का यॉजण रहा है हमारे बीच में प्राचार सर भी और डिग्री तो उनसे बात करते हो, उनसे भी जानते हैं कि लक्ष परवार्द आरो जो आयोजन हुआ है तो सर बहुत बहुत स्वागे थे आपका जन्ता कर राज में तैन्य बाद कैसा रहा आज का यूजन जो आपने रिक्षड किया यह वास्तों में मेरे लिए तो ऐसा सवभग है कि इस चात्रों को ग्रामीड अंचल के चात्रों को किस प्रकार से आगे बढ़ाया जाए तो लच परिवाल इसमें बहुत ही महत्तपूर्ण भूमिका निभारा है और वास्तों में यह बहुत ही सराहनी प्लस पूजनी यह कदम है मैं तो यह कहूँगा कि इस तरह के प्रोग्राम अगर होते रहें तो यहां ग्रामीड अंचल में जागरुकता पैदा की जा सकती है और यहां से ग्रामीड अंचल से छात्र छात्राओं को बाहर निकालने का कार किया जा सकता है आज इस कंपडिशन के दोर में वास्तों में माहौल नहीं है और माहौल अगर है तो यहां से स प्रकास पुंजे अगर इस तरह का परिच्छा के आयोजन से मिल सकता है तो उसमें जो चिपी ही प्रतिभा है उसको निखारा जा सकता है और उन छात्रों को एक बहुत ही सुभावसर प्राप्त हो सकते हैं जिसके माध्यम से वो अपना भविश सुझल बना सकते हैं सब्सक्राइब के लिए जो कर रहे हैं उससे और क्या बेहतर कर रखते हैं पहले आयोजन को लेके क्या आपके मन में है यह जो कारिक्रम है लक्षपरवार की तरफ से बहुत ही सरानी कारिक्रम किया है और जिसमें केवल दस रुपे में नोंने फारम दिया है बच्चों फारम कि उसके साथ साथ उसमें उन्होंने एक पेपर दिया है और OMR सीट दिया है साथ मैं भी देखा मेंने के पैंट भी दिया है तो ये लक्षपरवार इतना कुछ कर रहा है नाम तो लक्षपरवार है आप समझ रहें मगर यहां कोई जाती बंद नहीं है किसी भी तबका है किसी बच्चा आ सकता है और इससे यह फैदा होगा यहां पर पिछले दस साल से मेरे कालेज में यह यह हो रहा है इससे ग्रामीर तके के लोग है जो टेस्ट के लिए कटराती है डर लगता है तो यदि यह तेस्ट दो तीन बार दें तो उनकी जो घबराठ है वो दूर हो बहुत हो धन्वाद सर हमसे बात करने के लिए और हमारी ओडियंस का भी बहुत-बहुत धन्वाद हमें देखने के लिए और इस आयोजन आपको भी आयोजन कैसा लगा जरूर पताइए एक गुमा दीजे कैमरा सब चारों तरफ क्योंकि मुझे लगता है कि काफी जो लक्ष क के सभी सेवक हैं उनसे हमारी बातचीत नहीं हो पाई है आप देखेंगे सबह से सब लोग पहले यह आयोजन जरूरी था कि जो परिक्षा है वो सफल हो जाए खाना पीना उसके बाद था अब आयोजन सफल हो चुका है तो सभी लोग आराम से तलीन होके पेट-पूजा कर हैं सर आप भी यहां पर रहे हैं और आप भी लक्ष के सदस्य हैं तो आगे आगे हम क्या देखेंगे लक्ष परवार रिक्जाम कराता है आगे क्या बदलाओ आपको लगता है कि हम लोग करेंगे सब मिलके और क्या करना चाहिए हमारे यह स्वामी ब्रह्मान अंद हुकि प्रतिभाय दो आपको खोजने के तो लोग्स परवार जो है उन प्रतिभायं को खोज रहा है यह तो बहुत ही रहे हैं और जो जो गरीब है उनके लिए जैसे पैसा जो है यह ब्योद्धान हो जाता है तो लक्ष्परिवार उसके लिए भी बच्चों के लिए भी साहिता करता है तो मेरे समझ से तो पूरी कोशिछ कर रहे है लग और यह 對 भी खुलवा रहे हैं, अगर जहां जहां पुस्तकाले खोले जा रहे हैं, क्योंकि ज्यान के सागत, पुस्तक्लेव। से जो है बहुत लाब मिलता है आप कोचिंग कैसी चल लगी चलाते हैं कोचिंग सर बहुत अच्छी चल रही है मैं जो हूं मेरे यहां बच्ची अब साम को भी आते बच्चों को इंट्रेस्ट पैदा हो गया है वो बच्चे साम को करीब साथ बजे से या जाते हैं और कुछ पच्चे तो दस बजे भी जाने का नाम नहीं लेते हैं पढ़ते रहते हैं तो कोचिंग बहुत अच्छी चल रही है और मुझे उमीद है कि सिक्षा का बहुत विकास होगा इस कोचंग के माध्यम से और बच्चे अपने लक्ष को प्राप्त करें तो आप सब देख रहे थे जन्ता का राज मेरा गवेंद राशपूत दन्यवाद